प्राचीन काल में काकण्य, काकणव, काकनादबोट और बोट, श्री पर्वत आदि भिन्न नामों से अभिज्ञात सांची की उल्लेखनीय विशेषता यह है कि यहाँ आरंभिक मौर्य काल के बौद्ध कला और मूर्तिकला के उल्लेखनीय नमूने मौजूद हैं। स्तूपों, एकाश्मी अशोक स्तंभ, मंदिरों, बौद्ध विहारों और स्थापत्य संपदा के कारण सांची विश्वविख्यात है। सम्राट अशोक ने संभवतः पहाड़ी की अवस्थिति से प्रभावित होकर या विदिशा के एक व्यापारी की पुत्री, अपनी रानी, देवी के कारण सांची में एक धार्मिक केंद्र की नींव रखी थी। भगवान बुद्ध की अस्थियां पुनः संवितरित होने के बाद उसने महान स्तूप का निर्माण करवाया और फिर देश में बौद्ध धर्म के प्रसार के लिए अनेक स्तूप निर्मित करवाए। ये स्तूप मूलतः ईंटों से बनी एक कम ऊंची संरचना थी जो आधार में उठे हुए स्तरों सहित मौजूदा गोलार्ध आकार की संरचना के व्यास से आधी थी। इसके चारों ओर लकड़ी की एक रेलिंग थी और शीर्ष पर पत्थर की एक छतरी थी। इस महान स्तूप ने उत्तरवर्ती काल में विशाल बौद्ध प्रतिष्ठान के लिए एक केंद्र का कार्य किया। शुंग वंश के शासनकाल के दौरान सांची और उसके आसपास की पहाड़ियों पर ऐसी अनेक इमारतें बनाई गई। अशोक स्तूप को बड़ा किया गया और इसके अग्रभाग में पत्थर लगाए गए और इसे जंगले, सीढ़ियां लगाकर और शीर्ष पर एक हर्मिका बनाकर अलंकृत किया गया। प्रथम शताब्दी में आंध्र सातवाहनों, जिन्होंने अपने राज्य का विस्तार पूर्वी मालवा तक कर लिया था, ने स्तूप संख्या एक पर शानदार ढंग से उकेरे गए प्रवेश द्वारों का निर्माण करवाया। सांची के बृहद स्तूप में प्रवेश द्वारों पर साधारण, भव्य और विलक्षण नक्काशी की गई है, जिसमें भगवान बुद्ध के जीवन के महत्वपूर्ण प्रसंगों और चमत्कारों और बौद्ध जातक कथाओं में वर्णित घटनाओं का विस्तारपूर्वक चित्रण किया गया है। मंदिर 40 का पुनर्निर्माण और स्तूप संख्या दो और तीन का निर्माण भी इसी समय किया गया प्रतीत होता है। दूसरी से चौथी शताब्दी तक सांची और विदिशा कुषाणों और क्षत्रपों की अधीनता में रहे और बाद में ये गुप्त वंश के आधिपत्य में आ गए। गुप्त शासन काल के दौरान कुछ मंदिरों का निर्माण भी किया गया और उस काल की शास्त्रीय गारिमा और सादगी दर्शाने के लिए कुछ मूर्तियों का निर्माण भी किया गया था। इसके अलावा भगवान बुद्ध की ऐसी मूर्तियां भी बनाई गई जिनमें वे महान स्तूप के चार प्रवेश द्वारों की ओर मुंह करके चंदोवों के नीचे बैठे हैं। सांची सातवीं से बारहवीं शताब्दी के दौरान भी फूला फला जब मंदिरों और बौद्ध विहारों का निर्माण चलता रहा। इस प्रकार सांची हिंदू और बौद्ध धर्म के सौहार्दपूर्ण सह अस्तित्व को दर्शाता है। चौदहवीं शताब्दी से लेकर सन 1818 तक सांची वीरान और बिना देखरेख के रहा, जब तक कि 1818 में जनरल टेलर ने इस स्थल को पुनः खोज न निकाला। सर जॉन मार्शल ने 1919 में एक पुरातत्व संग्रहालय की स्थापना की, जिसे बाद में सांची स्थित मौजूदा संग्रहालय में परिवर्तित कर दिया गया।